नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Technical MCQ में। फ्रेंड्स, प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड व्यापम की तरफ से MP ITI TO की जो एग्जाम डेट है टेंटेटिव वो घोषित कर दी गई है। फ्रेंड्स, क्या है डेट मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। आपको प्रीवियस ईयर का पेपर किस प्रकार से डाउनलोड करना है वो भी इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। और आपका मोस्ट जो डाउटफुल क्वेश्चन है कि दूसरे राज्य, दूसरे स्टेट के जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं, क्या है क्वालिफिकेशन और क्या है सिलेबस, ये सारा कुछ मैं आज इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो वीडियो को आपको पूरा देखना है। और फ्रेंड्स, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें ताकि आपको आगे भी ऐसी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्रोवाइड हो सके। तो देखिए फ्रेंड्स, पहले आपको मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी है। जैसे आप लिंक पर क्लिक करते हैं आपको इस प्रकार कुछ इंटरफेस सामने खुलकर आएगा। आपको यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश में पूछा जाएगा, तो मैं यहाँ पर इंग्लिश को चूज कर लेता हूँ। फ्रेंड, जैसे आप इंग्लिश पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये इस प्रकार का कुछ इंटरफेस खुलकर सामने आएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर कोने में आप देखेंगे, यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ध्यान से देखिए, एग्जाम शेड्यूल यहाँ पर लिखा हुआ है। मैं आपको बता देता हूँ, डिनोट कर देता हूँ, यहाँ पर ये लिखा है, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है सिंपली। जैसे ही मैं क्लिक करता हूं तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे 2020 का पूरा चार्ट यहाँ पर बताया गया है कि किस प्रकार कौन-कौन से एग्जाम होने वाले हैं। तो आप जैसे ही नीचे आएंगे तो फ्रेंड थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूं ताकि आपको साफ-साफ समझ में आ सके। देखिए फ्रेंड, यहां पर बताया गया है उन लोगों की तरफ से, व्यापम की तरफ से ये बताया गया है कि कौशल विकास संचालनालय ITI training officer recruitment test 2020, यहाँ पर टेंटेटिव जो डेट लिखी है वो 17 से 20 अक्टूबर है फ्रेंड, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। मतलब जो आपकी डेट रखी है वो है 17 से 20 अक्टूबर तक आपकी वैकेंसी आ सकती है। फ्रेंड्स, जैसे अगर कोई नोटिफिकेशन आता है ITI training officer के रिगार्डिंग तो मैं आपको सबसे पहले वीडियो प्रोवाइड करूंगा। फ्रेंड्स, अब मैं आपको जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि सर जो हमारा प्रीवियस ईयर का पेपर है वो किस प्रकार से हमें मिलेगा, तो मैं आपको बता दूं, कुछ नहीं करना आपको। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको सभी पेपर, जैसे कौन-कौन से फिटर, फिटर का पेपर मिल जाएगा आपको, टर्नर ट्रेड से हैं तो टर्नर का मिल जाएगा, मशीनिस्ट से मिल जाएगा, और मोटर मैकेनिक, मोटर मैकेनिक का भी पेपर की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। आपको कुछ नहीं करना, लिंक पर क्लिक करना और आपको सिंपली डाउनलोड कर लेना है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा चार्ज नहीं किया जा रहा है आपके लिए। तो फ्रेंड्स आप वहां से सिंपली यहां पर कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगा इस वैकेंसी के सिलेबस के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स, ये वैकेंसी जो थी प्रीवियस में 2016 में आयोजित की गई थी, तो उसकी जो रूल बुक है उसी के हिसाब से मैं आपको अब बताने की कोशिश करता हूं। तो चलिए मैं लेकर चलता हूं आपको 2016 की जो आपका नोटिफिकेशन आया था, रूल बुक आई थी, उसके अनु उस पर लेकर चलते हैं। वहां से हम डिस्कस करेंगे कि किस प्रकार से आपका सिलेबस होने वाला है, डिप्लोमा वाले जो कैंडिडेट हैं उनके लिए क्या एलिजिबिलिटी है, वो किस प्रकार से अप्लाई कर सकते हैं, वो सब कुछ मैं यहां पर आपको बताने वाला हूं। तो चलिए हम चलते हैं रूल बुक पे।
देखिए फ्रेंड्स, ये थी उस समय की जो प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड एमपीटीओ की जो रूल बुक आई थी 2016 में आयोजित जो परीक्षा हुई थी उससे पहले नोटिफिकेशन आया था, ये वही नोटिफिकेशन है 2016 सन का। तो फ्रेंड देखिए आप यहाँ से समझ सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात कर लें कि आपकी फ़ीस कितनी होने वाली, तो ध्यान से देख लें फ्रेंड्स, यहाँ पर क्लियर मेंशन किया गया है कि अगर आप अनारक्षित यूआर कैंडिडेट हैं तो आपकी पाँच सौ रुपये प्रति प्रश्न पत्र लगेगा। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ समझ लीजिए, मतलब आप एक से दूसरे प्रश्न पत्र को भी भर सकता है एक कैंडिडेट, यहाँ से ये समझ में आता है। और अनुसूचित अगर आप कैटेगरी और ओबीसी वाले हैं तो आपके ढाई सौ रुपये लगेंगे। ठीक है फ्रेंड, तो आप समझ सकते हैं। लेकिन यहाँ पर पोर्टल शुल्क सत्तर रुपये भी लगेगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो कुल मिला के आपके ये छः सौ रुपये लगेंगे यूआर वालों के लिए, और बाकी जो तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये लगेंगे आपके कैटेगरी वाले लोगों के। तो इस प्रकार से आपकी कुछ फीस होगी। अब हम बात करते हैं सिलेबस क्या होगा। फ्रेंड्स, अगर हम सिलेबस की बात करें तो यहाँ पर क्लियर मेंशन किया गया है कि सभी पदों के लिए ट्रेड से संबंधित पाठ्यक्रम के 75 वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न पाठ्यक्रम। ठीक है फ्रेंड्स, पिछहत्तर अंक के पिछहत्तर क्वेश्चन होंगे आपके ट्रेड थ्योरी से, और जो आपके नॉन टेक का होगा वो 25 प्रश्न यानी 25 अंक के ही पूछे जाएंगे। यहाँ पर आपको सब्जेक्ट भी बताया गया है, विज्ञान, गणित, सामान्य ज्ञान, तार्किक ज्ञान और बेसिक कंप्यूटर ज्ञान। मैं यहाँ पर उन लोगों की बात कर लेता हूँ जो डिप्लोमा कर रहे हुए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, डिप्लोमा कैंडिडेटों के लिए जो पोस्ट निकाली जाती है वो पचास परसेंट रिजर्व होती है। ठीक है फ्रेंड, ध्यान से सुने, डिप्लोमा वाले कैंडिडेट पचास परसेंट रिजर्व पोस्ट निकाली जाएगी आपकी, और जो पचास परसेंट पोस्ट है वो आईटीआई वाले कैंडिडेटों के लिए होगी। तो आप आईटीआई वाले अगर हैं तो आपके लिए भी जो रिजर्व पोस्ट निकाली जाएगी। यहां पर डिप्लोमा वाले कैंडिडेटों को जो एडवांटेज वो ये है कि वो आईटीआई की पोस्ट पर भी फाइट कर सकते हैं, अगर वो चाहें तो उसका उस मतलब पोस्ट के लिए भी फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपने मैकेनिकल से किया है तो आप आईटीआई की मैकेनिकल ट्रेडों में फॉर्म फिल कर सकते हैं, और अगर आप शॉर्ट लिस्टेड होते हैं तो आप उन वैकेंसी पर आ सकते हैं। पर क्या हुआ था पिछली बार जो 2016 में आयोजित हुई थी परीक्षा, उसमें ऐसा ही किया था कुछ लोगों ने, डिप्लोमा वालों ने, लेकिन क्या हुआ था वहां पर वो लोग कंपटीशन नहीं दे पाए थे आईटीआई वालों का, क्योंकि वहां पर थ्योरी तो होती है वो पकड़ आईटीआई वालों की मजबूत होती है, इसलिए इसलिए उन लोगों ने वहां पर फाइट नहीं कर पाया था। तो ये एक डिसएडवांटेज ही हो गया था। पर उनको घबराने की जरूरत इसलिए नहीं होती क्योंकि उनकी पचास परसेंट पोस्ट तो निकाली ही जाती है। और आईटीआई वालों कैंडिडेटों को ये जो फायदा है कि जो डिप्लोमा वाले होते हैं उनकी पकड़ नहीं होती है थ्योरी में, इस कारण वो फाइट नहीं कर पाते हैं। तो ये आपका एडवांटेज ये भी आपका हो जाता है कि केवल आप ही जो है उस पोस्ट पर आ पाते हैं। तो आपको मैंने यहाँ पर क्लियर मेंशन कर दिया। एक बार मैं फिर से बता देता हूँ कि पिछहत्तर नंबर की ट्रेड थ्योरी होगी आपकी। अगर आप फिटर से हैं तो फिटर का, मशीनिस्ट हैं तो मशीनिस्ट का, इलेक्ट्रीशियन से है तो इलेक्ट्रीशियन, और टर्नर से है तो टर्नर ट्रेड की ही आपके पिछहत्तर अंक की थ्योरी पूछी जाएगी जो आप फॉर्म अप्लाई करेंगे जिस ट्रेड से। ठीक है, और पच्चीस नंबर का यहाँ पर आपका नॉन टेक होगा।
पिछहत्तर नंबर और 25 नंबर के बेस ही आपकी मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। तो यहाँ पर मैंने आपको सिलेबस बता दिया है। अब आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सर इसमें हम दूसरे राज्यों से अगर बिलोंग करते हैं तो इसका फॉर्म जो है आईटीआई ट्रेनिंग ऑफिसर की वैकेंसी का फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं, तो मैं आपको बिल्कुल करेक्ट 100% जानकारी सही देने वाला हूं, तो ध्यान से देख ले। अब मैं आप उसको आपको उस पॉइंट पर लेके जाता हूं जिससे यहां पर क्लियर हो जाएगा आपको। देखिए फ्रेंड्स, उस समय की जो रूल बुक आई थी उसमें 8.6 पैराग्राफ में आपको आपके क्वेश्चन का जवाब मिल जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आप क्लियर मेंशन किया गया है, आवेदक को मध्य प्रदेश का मूल निवास मूल निवासी जो डोमिसाइल है होना अनिवार्य। फ्रेंड्स क्या हुआ था 2016 की जो वैकेंसी में अदर स्टेट वालों ने फॉर्म फिल तो कर लिया था और वो यूआर में भी आ गए थे, यूआर कैटेगरी में आ रहे थे, ठीक है। लेकिन क्या हुआ था कि व्यापम की तरफ से ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया था और वहां पर जितने भी लोगों ने अदर स्टेट से, ठीक है फ्रेंड्स, अदर स्टेट से जो लोग भी फॉर्म फिल करे थे वहां पर, उन लोगों के सभी के फॉर्म यहां पर रिजेक्ट कर दिए गए थे और जितने भी उनका रिफंड था उनके अकाउंट में चला जा चुका था। लेकिन अब मैं आपको बता दूं कि अदर स्टेट वालों के लिए ये वैकेंसी नहीं है, केवल और केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं, तो आपके लिए अच्छा मौका होगा और आप ही केवल यहाँ पर भर सकते हैं। यहाँ पर 2016 की ये रूल बुक थी जिसके अनुसार मैंने आपको ये बताने की कोशिश की है। तो फ्रेंड्स देखिए, अभी यहाँ पर टेंटेटिव डेट आई है, जैसे भी कोई फुल नोटिफिकेशन आएगा तो मैं आपको एक प्रॉपर वीडियो वहां पर सजेस्ट करूंगा और आपको बताऊंगा कि क्या यहां पर होने वाली कितनी वैकेंसी आपकी ट्रेड वाइज। तो आप चिंता ना करें, जब भी कोई नोटिफिकेशन आएगा तो आपको पूरा बता दिया जाएगा। मैंने आपको यहां पर यह बता दिया कि आईटीआई का जो सिलेबस क्या है, वो क्या होता है, कितनी फीस लगती है। और आपको अगर फ्रेंड ध्यान से सुन ले, अगर अभी तक आपने प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर्स जो है अगर नहीं डा, डाउनलोड किया है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है। फिटर, टर्नर, मशीनिस्ट और मोटर मैकेनिक ट्रेडों के सभी के ट्रेडों के आपको यहाँ पर क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। फ्रेंड्स अभी तक आपने मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं, टेलीग्राम ग्रुप आपके लिए ही बनाया गया है, तो लिंक आपको टेलीग्राम की भी नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लें ताकि आपको आगे के नोटिफिकेशन की वीडियो सबसे पहले प्रोवाइड हो सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।